ये चित्र को देख लो और जो लिखा है उसको देख लो। यीशु अपने जीवन काल में मत्ती 24, मत्ती 25, मत्ती 26, इन सभी जगहों पे अपने बारह चेलों के साथ बैठकर जब बात कर रहे थे तो यीशु के मुख से निकला था ये शब्द। क्या निकला था पास्टर डैनियल? मैं रखूंगा। मैं रिक्वेस्ट करता हूं <clears throat> जितने भी 900 लोग फेसबुक और यूट्यूब मिलाकर आप लोग जो अभी मुझे सुन रहे हैं, मसीह मंथन के लोग भी इसके अंदर है, मैं जानता हूं, प्लीज ध्यान से सुनिएगा। और मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि जो गुजराती के लोग हैं मसीह मंथन के, मेरे इस टीचिंग को अगर आप लोग गुजराती में प्रीच कर सके, बंगाली में, मराठी में, इंग्लिश में, पंजाबी में, नेपाली में, कोंकणी में, जो भी आप हमारे साथ जो लैंग्वेजेस के चर्चेस है, तेलुगु, तमिल है ना, कन्नड़ा, आप लोग ज़रूर इसमें बात करें या इसको लोगों तक पहुंचाएं। यीशु के मुख से निकला था ये शब्द। क्या निकला था पास्टर डैनियल, जानना चाहोगे? जो आज का जो प्रचार है ना कि यीशु के आगमन में देरी क्यों हो रही, जिसकी सबसे बड़ी वजह है, मैं रखने जा रहा हूं। हम सभी जानते हैं मत्ती 24, 25, 26 में यीशु मसीह ने ऐसी ऐसी बातें कही जो आज के दिनों के लिए बोली गई थी या आज के दिनों के लिए रखी गई थी। कई बातें की, उसमें से एक बात यीशु के मुख से निकला। आ, इसका ये दे दो, चार्जर, चार्जर लगा दो। देखो चार्जर का, हाँ उसका पिन इधर है, इधर दीजिए। या यीशु के मुख से जो निकला था वो ये निकला था, मत्ती 24 का 15। इसलिए जब तुम उस विनाशकारी घृणित वस्तु को जिसकी चर्चा भविष्यवक्ता दानियल ने की थी, कहां की थी, ये सब रेफरेंस आपके सामने रख दिया मैंने। मैं हूं फ्रेम में और ये भी सब कुछ आ रहा है, राइट? आप इसको पॉज करके नोट कर सकते, लिख सकते हैं जैसे आपको ठीक लगे। वापस कहता हूं, यीशु के मुख से निकला था ये शब्द। कौन सा शब्द है? दानियल के द्वारा की गई बातें। तो यीशु ने इसको क्यों हाईलाइट किया, दानियल की बात को अपने जीवन काल में? या thank you, क्यों किया? ओके now हम सभी जानते हैं कि दानियल, बाइबल वाला डैनियल, जिसकी मैं स्टडी दे चुका हूं, ठीक है ना, the book of Daniel की स्टडी दे चुका हूं, नहीं देखा तो देख लीजिएगा। रेवलेशन की स्टडी, जेनेसिस की स्टडी सब दे चुका हूं।
दानियल के मुंह से, और दानियल एक प्रॉफिट था और परमेश्वर ने भविष्य की बातें, एंटीक्राइस्ट की बातें, यीशु की बातें, क्या-क्या घटने वाला है, सब कुछ इस नबी के द्वारा खुलासा किया था। तो इसके मुंह से, किसके मुंह से? दानियल के मुंह से, जिसकी चर्चा यीशु ने की, एक ऐसा शब्द निकला था। आइए देखते क्या है, और जिसका कनेक्शन है एंटीक्राइस्ट से, और जिसका कनेक्शन है अंत के दिनों से, और जिसका कनेक्शन है कलीसिया में तैयारी को बिगाड़ने की और यीशु के आगमन को रोकने की, उसकी ऊपर यह कनेक्शन है। दानियल सात का पच्चीस, ध्यान, ध्यान से सुनिएगा। और वह ब्रैकेट में एंटीक्राइस्ट परम प्रधान के विरुद्ध बातें कहेगा। कौन? वह। कॉन्टेक्स्ट में कौन है? अगर आप पूरा पढ़ोगे तो मसीह विरोधी एंटीक्राइस्ट। और आपको पता है दूसरा यूहन्ना दो का अठारह, सेकंड, फर्स्ट जॉन, माफ करना, second first John chapter two verse eighteen, John कहता है कि मसीह का विरोधी अभी भी है, यानी कि पहली सदी से बोलते आ रहा हूं। इसको पढ़ते हैं, लिखा है वह एंटीक्राइस्ट परम प्रधान के विरुद्ध बातें कहेगा और परम प्रधान के पवित्र लोगों को पीस डालेगा। अब इसके आगे जो बोला है ना, उसके ऊपर कभी फोकस नहीं किया होगा, मेरा दावा है। और जिसने किया उसको सल्यूट है, लेकिन अगर जिसने नहीं किया आज करिएगा। उसके आगे का शब्द को वो कहता है, कहता है और समयों और व्यवस्था के बदल देने की आशा करेगा। या <laughs> टॉपिक क्या है सर आज मेरा, क्या विषय पे बात कर रहा हूं? यीशु के द्वितीय आगमन में देरी होने की सबसे बड़ी वजह। और दानियल कहता है कि वह एंटीक्राइस्ट समयों और व्यवस्था के बदलने की आशा करेगा। दो चीज है यहां पे, समय और व्यवस्था। व्यवस्था समझते हैं ना, क्योंकि दानियल ओल्ड टेस्टमेंट का था तो वो व्यवस्था लिखेगा। और यीशु कहता है, ये वाला शब्द, यीशु कहता है कि दानियल को याद करो, इसलिए जब तुम उस विनाशकारी घृणित वस्तु को जिसकी चर्चा दानियल कर चुका है, तो दानियल क्या कर चुका था? ये कर चुका था। उसने कहा कि एंटीक्राइस्ट यानी कि लूसीफर का kingdom, the kingdom of Satan के राज्य में ये दो बातें होंगी, एक समयों को बदला जाएगा और दूसरा व्यवस्था को बदला जाएगा। अंत के दिनों में ये दो चीजों पे लूसीफर फोकस करेगा। जितना देरी कर सकूं करूंगा, जितना लेट करा सकूं करूंगा। किसके? यीशु के आने में। कैसे? व्यवस्था को बदल दूंगा। दूसरे शब्दों में मैं टीचिंग को बदल दूंगा यीशु की। और आपको पता है न्यू टेस्टमेंट का पहला पुस्तक पांच का उन्नीस, न्यू टेस्टमेंट का आखिरी पुस्तक प्रकाशित वाक्य बाईस का अठारह उन्नीस।
इन दोनों जगहों पे जो वार्निंग जीसस ने खुद दी वो क्या थी? कि शिक्षाओं को मत बदलना, शिक्षाओं में गड़बड़ी नहीं डालना, शिक्षाओं को घटाकर बढ़ाकर नहीं बोलना, बदल कर नहीं बोलना। ये वार्निंग है जीसस की। लेकिन आपको पता है लूसीफर नब्बे टक्का कामयाब हो गया समय को पीछे खींचने में और साथ ही साथ व्यवस्था को बदलने में। Can you believe this? <laughs> दूसरा पतरस तीसरा अध्याय, जो कि मैंने नहीं डाला लेकिन एक वचन मैं रखूंगा बाद में। दूसरा पतरस तीसरा अध्याय वचन तीन से लेके नौ तक कहता है कि अंत के दिनों में ऐसा होगा कि लोग यीशु के आने की बातों को, आप कब आओगे, कब आओगे, उसको लेकर लोग मजाक उड़ाएंगे, ठट्टा करेंगे और लोग कहेंगे कि यीशु के आने में इतनी देरी क्यों हो रही है। तो इसका मतलब है, उसको पढ़कर मैंने जब पढ़ा तो मुझे लगा कि यस, देरी तो हो रही है। मैंने मैसेज को शुरू कैसे किया था, आप लोग बाद में जाके चेक कर लेना शुरू में क्या बोला था। मैंने कहा था कि हर युग के सेवक को लगता है कि यीशु उसी के युग में आएगा, जो कि फेल हो रहा है। सोलहवीं सदी, सत्रहवीं, अठारहवीं, उन्नीसवीं, बीसवीं, इक्कीसवीं, सबको लग रहा है कि यीशु हमारे जमाने में आएगा, जो कि नहीं हो पा रहा है। अब आप सोच के देखिए, इसका मतलब यह हुआ कि यीशु की बातें की जा रही है सेकंड कमिंग की, लेकिन वो नहीं आ रहा है। और उसका सबसे बड़ा कारण क्या है? वह यानी कि एंटी क्राइस्ट लूसीफर, वो क्या चेंज करेगा? समय को बदल देगा। दूसरा क्या बदल देगा? टीचिंग बदल देगा। पास्टर डैनियल, हम नहीं समझ पा रहे हैं, कोई बात नहीं, मैं आपको समझा देता हूं, आगे भी और भी समझाऊंगा। लूसीफर को पता है कि जिस दिन यीशु आ गया उस दिन उसका खेल खत्म, मतलब उसका काउंटडाउन स्टार्ट हो गया, मतलब उसका अंत का दिन शुरू हो गया, ठीक है ना। तो उसको अच्छे से पता है कि अगर मैं बच सकता हूं, इसको डिले कर सकता हूं, तो वजह एक ही है कि मैं कलीसिया को तैयार होने नहीं दूंगा। और कलीसिया अगर तैयार नहीं हो रही और कलीसिया को मैं तैयार होने से रोक दूं, गड़बड़ी डाल दूं, देरी कर दूं, तो यीशु रुका रहेगा। अगर यीशु रुका रहेगा <laughs> तो मुझे उतना वक्त मिल जाएगा जीने के लिए, उस टॉर्चर से, अनंत आग से और उस पीड़ा से। अब आप सोच के देखिए ये कितना लॉजिकेबल है या लॉजिक वाला बात है, कनेक्टेड है।
आप भी इसको समझ रहे होंगे कि शैतान के पास यीशु से बचने का एकमात्र रास्ता और वो यह है कि उसकी दुल्हन कलीसिया को तैयारी से रोक दूं। आप बिल्कुल ठीक सुन रहे हैं, मैं उसको तैयारी से रोक दूं। मेरी रिक्वेस्ट है इस वीडियो को जितनी तादाद में हो सके मसीह भाई बहनों तक पहुंचाइए। मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों से, क्योंकि इस सत्य को लूसीफर नहीं चाहेगा कि लोग सुने। मैं फिर पीछे जा रहा हूं। यीशु के मुख से निकला था यह शब्द। दानियल को याद करो, यीशु ने दानियल का सहारा क्यों लिया? क्योंकि दानियल कहता है कि वह परम प्रधान के विरुद्ध बातें कहेगा, परम प्रधान के पवित्र लोगों को पीस डालेगा, पवित्र लोगों को बातें विरोध में कहेगा और लिखता है कि समयों और व्यवस्था के बदलने की आशा करेगा। आप समझ रहे हैं इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है, कुछ भी कर कर मैं यीशु की कलीसिया को, जो कि यीशु की एक ही कलीसिया, याद रखिएगा, एक ही कलीसिया, वन चर्च, यूनिवर्सल चर्च, सर्वव्यापी, विश्वव्यापी, जो भी बोल लो आप, एक ही कलीसिया, उसको मैं तैयारी करने से रोक दूं, और वो नब्बे टक्का सक्सेस भी है ना। <clears throat> मैं इसके अंदर एक कदम और ऊपर जाऊंगा। ये चित्र देख लीजिएगा, शैतान की एक ही योजना, तैयारी में देरी कराओ। एक ही योजना। जिस दिन से यीशु ने कहा, आपको याद होगा ना यूहन्ना की किताब चौदह का एक से लेके तीन चार तक में यीशु ने कहा मैं वापस आऊंगा, याद है कि नहीं? यीशु ने कहा मैं फिर आऊंगा और मैं जहां रहता हूं वहां तुमको ले जाऊंगा। दो पुरुषों ने क्या कहा? हे गलीलो, ऊपर क्या देख रहे हो? दूसरे शब्दों में उसने गलीलो क्यों कहा? कि ये वो गलीली थे जिसको मत्ती अट्ठाईस का अठारह मिला था, अठारह से उन्नीस बीस, ग्रेट कमीशन, महान आज्ञा कि सब जातियों में जाओ, चेला बनाओ, मेरी बातें सिखाओ। गॉट it? या शैतान की एक ही योजना है। आप ये चित्र को ठीक से देखेंगे तो आपको दिखाई देगा कि पूरा विश्व उसके हाथ में है। देख लीजिए, पूरा विश्व उसके हाथ में। शैतान की एक ही योजना, तैयारी में देरी कराओ। क्वेश्चन है कैसे?
कैसे? तो फिर से आपको याद दिला दूँ, व्यवस्था को बदल दो। दानियल सात पच्चीस जो कि मैंने पढ़वाया था अभी, व्यवस्था को बदल दो, दैट्स इट. इनकी टीचिंग में गड़बड़ी डालो। किसकी टीचिंग में? कलीसिया की टीचिंग में। और मैं फिर कहता हूँ, नब्बे टक्का शैतान कामयाब हो गया। तो आपको मैं फिर से पीछे ले जा रहा हूँ। टीचिंग को डालने में, गड़बड़ी वाली टीचिंग को डालने में कामयाब हो गया। तो व्यवस्था बदल गई, मतलब टीचिंग बदल गई, और जब टीचिंग बदल गई तो समय ही समय मिल गया। तो लिखा है समयों और व्यवस्था के बदलने की आशा करेगा। टाइम लेट हो रहा है, यीशु नहीं आ रहा है। आप खुद सोचिए ना, आप खुद सोचिए, गतसमनी का, माफ करना, अदन की वाटिका, the garden of Eden, Adam and Eve, सोलह सौ साल टोटल हिस्ट्री नूह तक, नूह के बाद में मूसा तक, और एक छह सात या जो भी आप बोल लो, ढाई हजार साल या जो भी बोल लो आप, हजार साल, लेकिन फिनिश तो हुआ ना, काम आगे बढ़ा ना। उसके बाद में यीशु का आने का इंतजार चार सौ साल, यानी मलाकी और मती के बीच में, वो भी ज्यादा लंबा पीरियड नहीं है। यीशु का पैदा होने से सेवा करने तक का तीस साल, वो भी जल्दी से आ गया। साढ़े तीन साल में यीशु ने खेल खत्म कर दिया, क्रूस पर मरना, जी उठना, उठा लिया जाना। लेकिन आपने कभी सोचा कि यीशु ही का द्वितीय आगमन में दो हजार साल का वेटिंग? अब आप सोच के देखिए, two thousand years long period होता है, बहुत लंबा समय होता है, अभी तक नहीं आ रहे। तो उसकी सबसे बड़ी वजह है ये लाइन, मैं समयों और व्यवस्था के बदलने की आशा करूँगा। और वो कामयाब हो गया। कौन? एंटीक्राइस्ट, यानी कि लूसीफर। और मैं बता चुका हूं, first John chapter two verse eighteen, Antichrist अभी भी जगत में, लेकिन जो फाइनल एग्जिस्ट में आएगा ना, वो अलग है। उसके ऊपर हम प्रकाशित वाक्य में बात कर चुके हैं। दोस्तों, कैसा लग रहा है अभी तक? क्या आपका दिमाग हिला? यहां कुछ हो रहा है? मैंने इसलिए कहा था शुरू में, ये आपको हिला देगा प्रचार। क्या कभी आपने इस लूसीफर की योजना, जो एक ही है पूरे विश्व में, कैसे तैसे करके मैं देरी करा दूँ? आपको मैं कुछ बातें बताता हूं, और ये भी मैं रख चुका हूं कि कैसे व्यवस्था को बदल दो, दैट्स इट. मैं आपको बताऊं, इस लूसीफर ने दुनिया में ऐसी तरक्की लाई है जो कि अच्छी है, लेकिन उसके पीछे का हिडन एजेंडा, रहस्य छुपा हुआ, वो क्या है पता है? लोगों को व्यस्त कर दो, बिजी कर दो हर चीज में। हम हर चीज में आज तरक्की कर रहे हैं। आदमी चांद तक जाकर आया, एक तरक्की है। अभी फाइव जी आ जाएगा कुछ ही महीनों में, वो एक तरक्की है। बॉलीवुड, हॉलीवुड, टॉलीवुड जो कि सबसे ज्यादा लोगों के दिमागों में घुस गया है, उस पे तरक्की लोगों ने पाली है। इंफ्रास्ट्रक्चर्स तरक्की पर है। अमेरिका बोलो, रशिया बोलो, आपके जितने यूरोपियन कंट्रीज है बोलो, एशियंस कंट्रीज है बोलो, तरक्की पे तरक्की, पैसे पे पैसे, बड़ी बड़ी इमारतें, सब कुछ बन रहा है। पंद्रह बीस साल पहले मोबाइल नहीं था, आज मोबाइल का जमाना है। देख लीजिए आप किस लेवल पे जा रहा है। इन सब के पीछे एक अच्छा है, तरक्की है ये, और होना भी चाहिए क्योंकि काम आसान हो जाता है। लेकिन उसके पीछे का मकसद ये आपको समझना होगा कि लोगों को व्यस्त करो। लोग व्यस्त हो जाएंगे, सुसमाचार नहीं सुन पाएंगे। लोग व्यस्त हो जाएंगे, सब अपने अपने फोकस में रहेंगे। फ्लाइट में जब मैं ट्रैवल करता हूँ, आप लोग भी करते होंगे, तो आप देखिए लोग कितने व्यस्त रहते हैं। सबके पास में अपना अपना काला डब्बा है, यानी कि मोबाइल, सब उसी में व्यस्त रहते हैं। सोच के देखिए, दो दोस्त ट्रैवल कर रहे हैं, लेकिन घंटों बात नहीं कर पाते एक ही सीट में बैठकर या आसपास में बैठकर। क्यों? दोनों लगे पड़े हैं, इतने व्यस्त हैं। ऐसे टाइम पे गॉस्पेल नहीं सुनेंगे। ये एक। दूसरा, जो क्रिश्चियनिटी है, मसीहत, सेवक से लेकर टॉप के बिशप, अपोस्टल से लेकर नीचे चर्च का जो एल्डर है, उन सभी को ले लो, सबको देख, देख लीजिए आप, सारे के सारे इतने ज्यादा बिजी हो गए हैं चीजों में कि उनको तेल का खेल नहीं समझ में आ रहा है। या आपने ठीक सुना, तेल का खेल नहीं समझ में आ रहा है। बहुत ज्यादा गड़बड़ है। टीचिंग चेंज हो गई है, शिक्षाएं बदल गई है। मैं आपको कुछ रख रहा हूं, आज मसीह की देह में बहुत कुछ बदल चुका है।